दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है यूट्यूब चैनल में। दोस्तों अभी अभी एक बहुत बड़ी खबर निकल करके आ चुकी है सभी महिलाओं के लिए। अब दोस्तों 2019 में मोदी सरकार ने एक बहुत बड़ी योजना निकाल दी है सभी महिलाओं के लिए। अब दोस्तों 2019 में सभी महिलाओं को मोदी सरकार देने जा रही है स्कूटर। अगर दोस्तों आप भी इस योजना का लाभ लेना चाहते हो तो आज की इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, एंड तक। इस वीडियो में आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपको इस योजना का लाभ लेना है और कैसे आप इस योजना का लाभ ले सकते हो। तो आइए जान लेते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, एंड तक, और इस वीडियो को अभी के अभी लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो चलिए आपको बताएंगे कैसे आपको इस योजना का लाभ।
दोस्तों इससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आपने अभी तक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे लाल कलर में सब्सक्राइब लिखा है, इसको आप क्लिक कर दें। जैसे आप इसको क्लिक करोगे तो आपके सामने एक छोटा सा नन्हा सा जो बेल का आइकन आपको दिखी, घंटे के निशान, इसे भी आप टच कर दें ताकि आप ऐसे ही नई नई वीडियो देख सको सबसे पहले। और दोस्तों इस वीडियो को लाइक भी कर।
तो दोस्तों यहाँ पे आप लिखा देख रहे होगे कि महिलाओं को मिलेगी आधी कीमत में नया स्कूटर, मोदी ने की लॉन्च की योजना। तो एक लॉन्च योजना की है जिससे कि सभी महिलाओं को आधी कीमत पे मिलेगी स्कूटर, नया स्कूटर आधी कीमत पे मिलेगा। और 2019 में मोदी सरकार ने यह स्कीम लॉन्च की है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शनिवार को एक खास स्कीम को लॉन्च किया है। इसके तहत कामकाजी महिलाओं को स्कूटर खरीदने पर सब्सिडी दी जाएगी। तो इसमें जब आप इसे स्कूटर खरीदोगे तो आपको कुछ आपके बैंक अकाउंट में पैसे दिए जाएंगे। इससे आपको काफ़ी फ़ायदा होने वाला है। ये योजना तमिलनाडु के लोकप्रिय नेता उदय की सत्तरवीं जयंती को मौके पर शुरू करी करी गई थी। मोदी ने यह योजना तमिलनाडु के मुख्यमंत्री के को आत्मनिर्भर बनाना है और इन्हें जॉब करने की प्रकृति करना है। इसके तहत इसके तहत खरीद पर 50% की सब्सिडी दी जाएगी। यानी अगर कोई कामकाजी महिला स्कूटर खरीदना चाहती है तो उसे केवल आधी कीमत चुकानी होगी। तो जो महिला अगर कोई कामकाजी महिला है उन, उनके लिए अगर वो स्कूटर लेना चाहती है तब उनको आधे पैसे देने होंगे और उनकी जो कीमत है वो चुका दी जाएगी। और प्रधानमंत्री मोदी ने यह योजना का शुभारंभ करते हुए पांच महिलाओं को स्कूटर की चाबी और रजिस्टर सर्टिफिकेट दिया। तो यहाँ पे पांच जो महिलाओं हों उनके चाबी दे दी है। अगर दोस्तों आप भी इस योजना का लाभ लेना चाहते हो तो लाभ आप ले सकते हो। सभी महिलाओं के लिए ये योजना निकल के आ चुकी है 2019 में। तो दोस्तों ये आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट में बताएं। इस वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो थैंक यू सो मच अपना कीमती समय देने के लिए, वीडियो देखने के लिए आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।